पाच इशर्णों के लिए चुनाव प्रचार खतम हो चुका है बेस दिसम्बर को संताल की सभी 16 सीटों पर वोटिंग होनी है कॉंग्रेस के स्टार प्रचारक शत्रुगन सिना भी आंतिम चरन के चुनाव प्रचार में अपनी पूरी ताकज हो की शत्रुगन सिना से खास बाचीत की है सवादाता आयुष चोहान ने और यतने लोग जो इतनी बड़ी-बड़ी विशाल रैली जो आ रही हैं और जिनको मेंने संभोधित किया करने का स और लिए पुश की घड़ी है और नए सत्ता के ओर देख रहे हैं का झा इनर्जी इस बात का परचायक है कि ये परिवर्तन की घड़ी है और नई सत्ता महागडबंदन की ओर देख रहे हैं, कॉंग्रेस की ओर देख रहे हैं, हेमन शोरेन की तरफ देख रहे हैं, आर जेटी के हमारे लालू पसाद यादू जी और उनके लोग हैं, उनके तरफ देख रहे हैं महागडबंदन को कितने सीटे इसमें से 55 में से कितने सीटे मुईत करते हैं आर तो बिल्कुर हमने कहा भरपूर समर्थन में है महागडबंदन के और दूसरी बात ही है कि मैं अतना बड़ा एक्सपर्ट नहीं हूँ मुझसरे अगर लोग कहते हैं कितनी सीटे आएंगे और पहली बात तो मैं अगूरा आइक्सपर्ट नहीं कि बताओं कितनी सीटे आएंगे और दूसरी बात अब तो इन बातों कोई लाब नहींième आप तो स्रिफ आंगुल्न बिता सकते हैं नहीं नहीं बातें नहीं नहीं चीजें लेकर आ रही हैं उस्सों मुख मुद्दों से ध्यान भटकाने के लिए चाहे इन ये सीए भी हो कि नागरिक संशोधन बिल हो या फिर आपका ये अनर्सी हो जो अनार्की का रूप ले रही है यूद प्रधान मंत्री ने बिपक्च प अब लगता हूं कर दो से मुद्दे खतम हों कि मुद्दे एक्स्पोस हो गए अब जह तरह से इसलिए करने किया आपने है आरोप अब यह विपक्ष पर लगा रहे हैं तो यह थे सतुधन सिना जी जिनोंने साफ जाहिर किया कि वे जो नागरिकता संसोधन बिल के विरोध म ही था जिस वक्त में इस बिलकुल आया गया है यह बिलकुल फिजूल है और इससे काफी नुकसान होगा देश को अपने सहीयोगी तपेश के साथ न्यूजलन भारत के लिए आयूस चौहान की रिपोर्ट